अस्सलाम वालेकुम एंड हाय एवरीवन। तो कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आज मैं आप सभी के लिए Bombil fry की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही टेस्टी बनती है और हमारे घर में क्या जो गेस्ट जिन्होंने टेस्ट किया है रिलेटिव्स ने, वो भी मम्मी से बार बार इस जब भी आते हैं कहते हैं वो ये ज़रूर बनाए। तो यार सबसे पहले मम्मी ने क्या किया, 250 ग्राम Bombil fish ली है और उन्होंने इसे क्लीन एंड वॉश करके लिया है एंड then उन्होंने Vinegar एंड सॉल्ट, सिर्फ Vinegar एंड सॉल्ट में सोक करके रखना है हमें तीन से चार मिनट के लिए। इससे ज़्यादा मतलब ज़्यादा से ज़्यादा आप पाँच मिनट तक सोक कर सकते, इससे ज़्यादा आप सोक नहीं कर सकते। और उसके बाद यहाँ पे ड्राई एंड वेट Ingredients हम जो इस्तेमाल करने वाले हैं वो है red chilli powder जो कि वन टीस्पून है, मतलब हमने अच्छी heap one teaspoon red chilli powder इस्तेमाल कर रहे हैं। ये बिल्कुल भी स्पाइसी नहीं है, अगर आप लोग स्पाइसी यूज़ करना चाहते हैं तो आप लोग उसके अकॉर्डिंग ले लें। Turmeric powder one four teaspoon है, Cumin powder three four teaspoon है, ginger garlic paste one tablespoon है। इसमें Ginger garlic एंड थोड़ी सी ग्रीन चिली होती है हमारे इसमें, तो वो हम ले रहे, वो लेते हैं। और यहाँ पे सॉल्ट आप अपनी टेस्ट के हिसाब से ले लें। उसके बाद जो हमें मेन इंग्रेडिएंट लगने वाला है वो है कोटिंग के लिए बेसन। हम rava इस्तेमाल नहीं करते और इसकी मैंने आप लोगों को क्वांटिटी नहीं बताई है बिकॉज़ ये डिपेंड करेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मम्मी ने जो सोक करके रखा था Vinegar एंड सॉल्ट में, मम्मी ने इसे वॉश कर लिया वापस से। एंड अब जो हमारे बेसन छोड़ के बाकी सारे स्पाइसेस और Ginger garlic paste है, मम्मी वो डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। मम्मी इसे ओवरनाइट मैरिनेट करने रखने वाले हैं, आप चाहे तो एक घंटे के लिए भी रख सकते हैं। और ओवरनाइट मैरिनेट होने के बाद यहाँ पे हमने बेसन की कोटिंग दे दी और इसे कर रहे हैं अच्छे से फ्राई, मतलब डीप फ्राई नहीं कर रहे हम, एकदम शैलो फ्राई कर रहे हैं लो फ्लेम पे, ताकि अच्छे से क्रिस्पी हो जाए और दोनों तरफ से गोल्डन होने तक फ्राई कर ले। तो यहाँ पे हमारे Bombil fry रेडी है, आप लोग भी ट्राई करें इस रेसिपी को और अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।